Good morning my dear students, मैं अरविंद सिंह चौहान आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे channel Locus Point of Your Career में। Today I am going to discuss a very important topic to get success in your life, in your career, that is time management. Time management एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में हम सभी लोग जानते भी होंगे, हम सबने पढ़ा भी होगा और अपनी लाइफ में Time Management को कभी ना कभी फॉलो भी किया होगा। पर क्या हम Time Management की सही डेफिनेशन को जानते हैं या कभी अपने ड्रीम्स, अपने गोल्स को अचीव करने के लिए Time Management का सही प्रयोग किया है? इन सब पॉइंट्स को आज मैं डिस्कस करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले वीडियो को लाइक करें एंड then channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इस वीडियो लेक्चर में हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे, यानी कि हम कंटेंट लेआउट को जान लेते हैं। तो इस वीडियो लेक्चर में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे what is time management, and then I will discuss what is myth for the time management, और we can say what is wrong time management, and then I will discuss the how we can manage our valuable time. After it I will discuss practical difficulties phases to manage the time management, how we can overcome from these difficulties, and then I will discuss benefits of time management, and at last I will close my video lecture with the conclusion. तो आइए डिस्कस करते हैं what is time management. So time management द्वापर युग और उससे पहले से भी यूज होता आया है, फॉलो होता आया है। श्री कृष्ण जी ने गीता के दूसरे अध्याय और इकतालीसवें श्लोक व्यवसाय आत्मिका बुद्धिर एक है कुरु नंदनन बहुशाखा अनंताश्च बुद्धियो अव्यवसाय नाम, इस श्लोक के माध्यम से श्री कृष्ण Time Management को समझाते हैं। श्री कृष्ण जी अर्जुन को समझाते हैं कि जिस मनुष्य का व्यवसाय और आत्मा, यानी कि व्यवसाय आत्मा का मतलब व्यवसाय और आत्मा का मतलब आत्मा यानी कि मन, बुद्धिर एक यानी कि बुद्धि एक ही दिशा में, व्यवसाय आत्मा और बुद्धि एक ही दिशा में काम करते हैं, उसे अपने लक्ष्य की प्राप्ति अवश्य होती है। बहुशाखा अनंताश्च बुद्धियो अव्यवसाय नाम, यानी कि जिस व्यक्ति की बुद्धि आत्मा व्यवसाय तीनों अलग अलग दिशा में होते हैं, उस व्यक्ति का जीवन अनंत बहुशाखा वाले वृक्ष की तरह होता है जो कभी ऊंचाइयों को प्राप्त नहीं करता है। यानी कि श्री कृष्ण जी ने इस श्लोक में प्रायोरिटी मैनेजमेंट यानी कि गोल पर फोकस किया हुआ है। अगर आप अपना गोल फिक्स करते हैं और उस गोल को अचीव करने के लिए अपनी आत्मा यानी मन और बुद्धि को एक ही दिशा में लगाते हैं तो आपको अपने लक्ष्य की प्राप्ति होती है, और अगर आपको अपने लक्ष्य की प्राप्ति होती है तो यानी कि आपने अपने समय का सही यूटिलाइजेशन किया है। अदरवाइज आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। अगर आपका गोल निश्चित नहीं है या फिर आपका गोल और आपका मन, आपकी बुद्धि तीनों अलग दिशा में काम करेंगे तो आपको अपना लक्ष्य प्राप्त नहीं होगा, यानी आपका टाइम वेस्ट हो गया। ठीक है, यानी कि Time Management का सबसे पहला स्टेप क्या है?
प्रायोरिटी मैनेजमेंट यानी कि गोल डिसीजन। तो आइए डिस्कस करते हैं what is time management. So time management have a two steps. First one is the priority management and second one is the time scheduling. सबसे पहले हमें प्रायोरिटी पर हमें फोकस करना होगा। यदि आपकी प्रायोरिटी फिक्स नहीं है, यानी आपका गोल फिक्स नहीं है, तो जो भी हम टाइम शेड्यूलिंग करेंगे that is only the waste of time. इसका मतलब Time Management में टाइम शेड्यूलिंग से कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रायोरिटी मैनेजमेंट। और गीता के इकतालीसवें श्लोक में भी श्री कृष्ण जी ने प्रायोरिटी यानी कि गोल पर ही फोकस किया है। जब द्रोणाचार्य कौरव और पांडवों को शिक्षा दे रहे थे तो उन्होंने बोला कि लकड़ी का पेड़ और लकड़ी की चिड़िया जिसकी आंख को भेदना है। उन्होंने दुर्योधन से पूछा क्या दिख रहा है, तो उन्होंने बोला आकाश दिख रहा है, पत्ते दिख रहे हैं। फिर युधिष्ठिर से पूछा तुम्हें क्या दिख रहा है, मुझे चिड़िया की आंख, गर्दन, पंख दिख रहा है। भीम से पूछा तुम्हें क्या दिख रहा है, मुझे आम दिख रहे हैं। लेकिन केवल अर्जुन ही थे जिन्होंने बोला मुझे सिर्फ चिड़िया की आंख दिख रही है। और क्या दिख रहा है, सिर्फ चिड़िया की आंख दिख रही है। अरे अर्जुन, मैं तुम्हारा गुरु तुम्हारे सामने खड़ा हूं, मैं भी नहीं दिख रहा, क्षमा चाहता हूं गुरुदेव, इस समय आप भी मुझे नहीं दिख रहे हैं, सिर्फ चिड़िया की आंख दिख रही है। यानी कि श्री कृष्ण जी एक लक्ष्य पर फोकस रखने की बात करते हैं, यानी कि एक लक्ष्य पर फोकस करके हम अपने समय को यूटिलाइज कर सकते हैं, अपने लक्ष्य को अचीव कर सकते हैं, और इसे ही हम Time Management कहते हैं। नाउ Time Management को लेकर बहुत से लोगों में कुछ मिथ यानी भ्रम है। कुछ लोगों का मानना है कि टाइम शेड्यूलिंग ही Time Management है और वो प्रायोरिटी मैनेजमेंट पर फोकस नहीं करते हैं। तो आइए डिस्कस करते हैं क्या मिथ है, क्या भ्रम है और क्या गलत टाइम टेबल है, Time Management है। तो आइए डिस्कस करते हैं। सो, आज भी बहुत से लोगों का ये मानना है कि टाइम शेड्यूलिंग ही Time Management है और वो बिना प्रायोरिटी डिसाइड किए, बिना गोल डिसाइड किए, या अपना गोल तो डिसाइड करते हैं पर उनका गोल उनके एरिया ऑफ इंटरेस्ट पर डिपेंड ना करके या उनके स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग ना हो करके दूसरों के कहने के अकॉर्डिंग या अपने दोस्तों के अकॉर्डिंग, जैसे कि अगर हमारा दोस्त ये कर रहा है तो हम ये कर लेंगे, या फिर जिस गोल में इनकम ज़्यादा है या जिसमें ट्रेंड ज़्यादा है, आज का जो ट्रेंड चल रहा है उसके अकॉर्डिंग वो अपना गोल बना लेते हैं, या फिर जिस गोल को अचीव करना ईजी है उसको अपना गोल, अपनी प्रायोरिटी बना करके एक बहुत ही पैक शेड्यूल बना लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको स्क्रीन में दिखा रखा है, छः से छः बजे open, six A M wake up and get fresh and go to gym, walk and exercise, six seven to seven thirty take rest and bath and take heavy breakfast and then so on. हम एक पैक शेड्यूल बना लेते हैं, एक फिक्स टाइम टेबल बना लेते हैं और फिक्स टाइम टेबल को फॉलो करना स्टार्ट कर देते हैं। अब हम इस टाइम टेबल अकॉर्डिंग क्या करते हैं, हम टाइम के अकॉर्डिंग काम करते हैं, टाइम के अकॉर्डिंग अपनी प्रायोरिटी पर वर्क करते हैं। और अगर किसी किसी डिस्टर्बेंस की वजह से हम अपना वर्कआउट नहीं कर पाते हैं तो हमारा वो वर्क क्या होता है, डिले होने लगता है, और डिले होते होते क्या होता है, हम पीछे हो जाते हैं और अल्टीमेटली एट लास्ट होता क्या है कि हमें अपना लक्ष्य नहीं अचीव होता है। और जब हमें अपना लक्ष्य अचीव नहीं होता है तो हम ये निगेटिविटी बना लेते हैं अपने मन में कि Time Management करने से कोई फ़ायदा नहीं होता है, Time Management बेकार की चीज़ है। जो लोग सक्सेसफुल हो जाते हैं वो ऐसे Time Management पर बड़ी-बड़ी बातें करते हैं।
Now if it is wrong time management, then what is right time management, और we can say what is actual procedure of time management. तो आइए डिस्कस करते हैं what is the actual procedure of time management. So time management का सबसे पहला, सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है priority management, that is to set your goal. सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना गोल डिसाइड करना है, और जो आपका गोल होगा, the your goal should be according to your interest, area of interest के अकॉर्डिंग आपका गोल होना चाहिए, या फिर आपके पैशन के अकॉर्डिंग आपका गोल होना चाहिए, या फिर आपके स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग आपका गोल होना चाहिए। जिसमें आपका पैशन हो, जिसमें आपका स्ट्रेंथ हो, जिसमें, जिसको करने में आप कभी बोर ना हो, उसको आप अपना गोल बनाइए। और गोल बनाने के बाद जो सेकंड स्टेप है, दैट इज प्लानिंग। आपको क्या करना है, अपने गोल को अचीव करने के लिए आपको अपनी प्लानिंग बनानी होगी, आपको रिक्वायरमेंट सर्च करना होगा, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है अपने गोल को अचीव करने के लिए, कितना टाइम रिक्वायर्ड होगा, कितना वर्क हार्ड रिक्वायर्ड है, इसके लिए आपको पहले प्लानिंग करनी होगी। जैसे अब मैं आपको एग्जांपल लेता हूँ, स्टूडेंट का एग्जांपल ले लेता हूँ मैं आपको। मान लीजिए एक स्टूडेंट है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का एक स्टूडेंट है, तो सबसे पहले आपको अपनी स्ट्रेंथ या फिर अपनी एरिया ऑफ इंटरेस्ट या फिर अपने पैशन को फाइंड आउट करना है कि आपका पैशन क्या है, आपका स्ट्रेंथ क्या है, आपको किसमें काम करने में मजा आता है, क्या चीज़ आपको जल्दी समझ में आती है, आपको पहले फाइंड आउट करना होगा, ठीक है ना। अपनी स्ट्रेंथ, अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट को फाइंड आउट करके आपको अपना गोल खुद डिसाइड करना होगा। किसी के कहने पर आपको अपना गोल डिसाइड नहीं करना है। हाँ, अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट को फाइंड आउट करने के लिए आप लोगों की हेल्प ले सकते हैं, लेकिन अपना गोल आप किसी और के अकॉर्डिंग मत डिसाइड करिए। पहले आप अपना गोल खुद डिसाइड करिए। गोल डिसाइड करने के बाद आप क्या करिए, प्लानिंग करिए कि उस गोल को अचीव करने के लिए कितना टाइम लगेगा। फॉर एग्जाम्पल, आपने डिसाइड कर लिया कि हमें आईएएस बनना है, यानी कि सिविल सर्विस का एग्जाम क्वालिफाई करना है। तो सबसे पहले हमें जानना होगा, पूरी डिटेल फाइंड आउट करनी होगी कि आईएएस का एग्जाम कब होता है, कितने स्टेप में होता है, इसका सिलेबस क्या है, सिलेबस में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं जो हमारे एरिया ऑफ इंटरेस्ट हैं, यानी जो हमारी स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट हैं वो उसमें कितने सब्जेक्ट हैं, उनको हम लेकर के प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले हम डिसाइड करेंगे कि हमारा सिलेबस कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम रिक्वायर्ड होगा, क्या हमें कोचिंग रिक्वायरमेंट है या नहीं है। कोचिंग नहीं रिक्वायरमेंट है तो हम पूरा प्लान बनाएंगे एक साल का, पूरे वर्कआउट यानी डेली वाइज हम क्या करेंगे, एक टाइम टेबल बनाएंगे और भी एक साल का टाइम टेबल बनाएंगे, ठीक है ना। यानी कि थर्ड स्टेप क्या है हमारा, टाइम शेड्यूलिंग। यानी कि सबसे पहले हम गोल डिसाइड करेंगे, गोल डिसाइड करने के बाद प्लानिंग करेंगे, प्लानिंग करने के बाद हम एक टाइम शेड्यूल बनाएंगे और टाइम शेड्यूल भी फिक्स टाइम शेड्यूल नहीं होना चाहिए, ठीक है। टाइम शेड्यूल में हम क्या करेंगे, अपने डेली जो हमने पूरा प्लान बनाया है उस पूरे प्लान को हम क्या करेंगे, डे वाइज यानी डेली हम रूटीन में हम उसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। और हम उस डेली टास्क को कंप्लीट करने के लिए हम एक लिमिट बनाएंगे कि हमें आज के दिन को, आज जो हमें काम करना है उसको हमें पाँच घंटे में कंप्लीट करना है या छः घंटे में कंप्लीट करना है। लेकिन अगर छः घंटे में कंप्लीट नहीं होता है, इसका मतलब ये नहीं कि छः घंटे हमने पढ़ाई की उसके बाद हमने बंद कर दिया, नहीं, हमें अपने वर्क पे फोकस करना है, ना कि टाइम पे फोकस करना है। जितनी जल्दी हम अपना काम खत्म कर लेंगे, डेली डे वाइज का काम, जो डेली काम है हमारा, डेली टास्क है, उसको जितनी जल्दी कंप्लीट कर लेंगे उतनी जल्दी हम फ्री हो जाएंगे। और फ्री होने के बाद हम क्या करेंगे, हम दूसरी चीज़ों में हम इन्वॉल्व हो सकते हैं। तो पहले हमें अपने वर्क पे फोकस करना है, ना कि टाइम पे। छः घंटे लगता है, सात घंटे लगता है, आठ घंटे लगता है, जितना भी टाइम लगता है, पहले आप डिसाइड करिए कि हमें एक दिन में कितना सिलेबस कंप्लीट करना है, कितना हमें पढ़ना है, ठीक है। अब आप सिलेबस कैसे डिसाइड करेंगे, आप एक दिन में कितना पढ़ सकते हैं, चार घंटे पढ़ सकते हैं, पाँच घंटे पढ़ सकते हैं, उसी हिसाब से आप अपना डेली वाइज टास्क डिसाइड करिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप एक दिन में डिसाइड कर लिया कि एक पूरी यूनिट खत्म करनी है, जो कि हो ना सकती हो, ठीक है। ऐसा नहीं करना है आपको। जितनी आपकी कैपेसिटी है एक दिन में पढ़ने की या एक दिन में जितना काम करने की कैपेसिटी है, आप उतना ही टाइम डिसाइड करिए। कोई फिक्स मत करिए कि नहीं हमें चार घंटे पढ़ने ही है या आठ घंटे पढ़ने ही है, ऐसा नहीं मत करिए। आप अपनी कैपेसिटी खुद फाइंड आउट करिए कि हम एक दिन में पाँच घंटे पढ़ सकते हैं, ठीक है। जैसे जैसे आप पढ़ाई स्टार्ट करते जाएंगे, आपके एरिया ऑफ इंटरेस्ट से जुड़ा होगा तो आपको पढ़ने में मजा आएगा, तो आपका टाइम, आपका वर्क जो है, टाइम पीरियड जो है अपने आप बढ़ने लगेगा। एक दिन, पहले दिन आप पाँच घंटे पढ़ेंगे, दूसरे दिन साढ़े पाँच घंटे, तीसरे दिन छः घंटे, सात घंटे, ऐसे करते करते हो सकता है आप पूरे पूरे दिन पढ़ते रह जाएं, ठीक है ना, क्योंकि वो आपके एरिया ऑफ इंटरेस्ट से जुड़ा होगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके एरिया ऑफ इंटरेस्ट से जुड़ा नहीं है जो आपने गोल बनाया है, तो फिर आप बोर होने लगेंगे। आप पहले चार घंटे डिसाइड करेंगे, अगले दिन तीन घंटे हो जाएगा, उसके बाद अगले दिन दो घंटे हो जाएगा, फिर एक घंटे, फिर ऐसा होगा कि आपका मन ही नहीं करेगा और फिर आपका टाइम टेबल अलग हो जाएगा और आपका अपना डेली रूटीन अलग चलने लगेगा, ठीक है। और आप अपने गोल को सक्सेस नहीं कर पाएंगे, गोल को अचीव नहीं कर पाएंगे और फिर एक निगेटिव क्रिएट हो जाती है कि Time Management करने से कोई फायदा नहीं होता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले गोल डिसाइड करना है, उसके बाद प्लानिंग डिसाइड करनी है। प्लानिंग डिसाइड करने के बाद क्या करना है, डे वाइज आपको टाइम शेड्यूल करना है, आपको टारगेट बनाना है कि आज हमें इतना वर्कआउट करना है। टाइम डिसाइड नहीं करना है आपको कि हमें इतने घंटे नहीं करना है, हमें इतना काम करना है, ठीक है। अपनी कैपेसिटी खुद फाइंड आउट करनी है कि हम डेली डेली कितना कर सकते हैं, उतना आप डिसाइड करिए, उसको आप करिए, ठीक है ना। नेक्स्ट स्टेप क्या है, डोंट फिक्स योर टाइम. जी मैंने मैंने आपको बता दिया, don't fix your time for anything, just make your determination to complete your daily task. अपना डिटर्मिनेशन बनाइए कि हम इतना आज कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है, that is last step, after completing your daily task celebrate yourself. अपने आप को सेलिब्रेट करिए, जो आपको पसंद है वो आप काम करिए, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करिए, आपको गेम खेलना पसंद है आप गेम खेलिए, लेकिन डेली टास्क कंप्लीट करने के बाद जो आपने एक दिन में डिसाइड किया है कि हमें इतना करना है, उतना कंप्लीट करने के बाद वो जितनी जल्दी आप कंप्लीट कर लें वो आप पे डिपेंड करता है, ठीक है ना। चार घंटे में आप कंप्लीट कर लेते हैं या पाँच घंटे में आप कंप्लीट कर लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप अपना डेली टास्क आप डिसाइड करिए। कंप्लीट होने पर अपने आप को सेलिब्रेट करिए, अपने आप को मोटिवेट करिए कि अगले दिन हम फिर कर सकते हैं, ठीक है। और अगले दिन की प्लानिंग आप एक दिन पहले ही कर लीजिए, ठीक है ना। इस तरीके से अगर आप टाइम शेड्यूल बनाते हैं, आप अपना Time Management करते हैं, प्लानिंग करते हैं, तो आप अपने गोल को जरूर अचीव करेंगे, ठीक है। और अगर आप अपना गोल अचीव कर लेते हैं, मतलब आपने अपने टाइम को सही तरीके से यूटिलाइज किया, ठीक है। This is the actual time management, ठीक है। तो आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। अब बात करते हैं कि क्या प्रॉब्लम्स आती हैं ड्यूरिंग द Time Management. हम Time Management के अकॉर्डिंग जो हम वर्कआउट करते हैं, अपने गोल की तरफ बढ़ते हैं, तो क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती हैं या आती हैं और उसको हम कैसे सॉल्व करें, ठीक है, क्योंकि प्रॉब्लम जरूर आती है।
तो मैंने एक तरफ प्रॉब्लम और दूसरी तरफ सोल्यूशंस लिख दिए हैं, आइए देख लेते हैं। तो सबसे बेसिक प्रॉब्लम है लैक ऑफ कॉन्फिडेंस। बहुत से लोगों में जनरली ये प्रॉब्लम रहती है कि उन्हें कॉन्फिडेंस नहीं होता है कि हम ये कर पाएंगे, ठीक है। उन्हें लगता है कि यार हमसे बहुत अच्छे लोग पढ़े हुए हैं, वो उनका सिलेक्शन पहले होगा, हमारा कहाँ होगा। या कॉन्फिडेंस की वजह से निगेटिविटी आती रहती है, हम कमियां ढूंढने लगते हैं कि हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास किताबें नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास वो टैलेंट नहीं है, ठीक है। कॉन्फिडेंस की कमी की वजह से बहुत सारी निगेटिविटी आने लगती है। तो इस कॉन्फिडेंस को कैसे क्रिएट किया जाए, कैसे इस कॉन्फिडेंस की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए, तो आइए देखते हैं। सो, जब भी आप फ्री हो, पहले तो आप अपना पूरी प्लानिंग करके डेली टास्क बनाइए, टाइम टेबल बनाइए और पहले आप अपना डेली टास्क कंप्लीट करिए। डेली टास्क कंप्लीट करने के बाद अपने आप को सेलिब्रेट करिए, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करिए, दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करिए, गेम खेलना पसंद है तो एक दो घंटे गेम खेलिए। उसके बाद जो आपको आधा एक घंटा जो फ्री टाइम मिलता है उसमें आप क्या करिए, अपने गोल के बारे में, अपने ड्रीम्स के बारे में सोचिए कि अगर हम ऐसा कर लेंगे तो हमें क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। और साथ ही साथ जो सक्सेसफुल पर्सनालिटीज़ हैं उनकी स्टोरी पढ़िए, उन्होंने क्या क्या प्रॉब्लम फेस की, उन्होंने कैसे उस गोल को अचीव किया, उनकी स्टोरी पढ़िए, ठीक है। उनके टाइम में कितनी प्रॉब्लम्स थी तब भी उन्होंने वो सक्सेस अचीव करी, ठीक है। तो जब आप सक्सेसफुल पर्सनालिटी की स्टोरी पढ़ेंगे तो आप भी मोटिवेट होंगे, डेफिनेटली होंगे, ठीक है। तो आप अपने आप को कॉन्फिडेंस में लाइए कि आप ऐसा कर सकते हैं। अपने ड्रीम्स के बारे में सोचिए कि अगर हम ऐसा कर लेंगे तो हम हमारी लाइफ क्या हो सकती है, ठीक है। आप मोटि आप अपने सक्सेसफुल पर्सनालिटीज़ के बारे में जानिए, उनके अंदर क्या क्या, उनके साथ क्या क्या डिफिकल्टीज आई थी वो भी आप जानिए, उन्होंने कैसे सॉल्व किया उसके बारे में आप पढ़िए, उनकी बुक्स लाइए, ठीक है। बुक अगर आपके पास नहीं है तो इंटरनेट पे अवेलेबल है, ठीक है, free of cost PDF available है, उसमें आप पढ़िए, ठीक है। पढ़ेंगे तो आपको इंटरेस्ट जगेगा और आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी आएगा। और जो कमियां हैं, जो चीज़ें आपके पास नहीं है, पैसे की कमी है तो आप अपने दोस्तों से हेल्प मांगिए कि हमारे पास तो पैसे कमी है, हम कोचिंग ज्वाइन नहीं कर सकते, तो किताबों का अरेंजमेंट करिए आप किसी तरीके से, किसी ना किसी के पास आपके पास मिल जाएगी, अपने फैमिली में बात करिए, ठीक है। और आप अरेंजमेंट खुद से करिए। निगेटिव निगेटिविटी से कभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाइए कि हमें करना है तो करना है, ठीक है। और कैसे करना है उसके लिए आपको प्रॉब्लम्स खुद से ही सॉल्व करनी होंगी, खुद दिमाग लगाना होगा। अगर आपने दिमाग लगा लिया, प्रॉब्लम सॉल्व कर ली, तो यानी आपने अपने गोल को अचीव कर लिया, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने अंदर कॉन्फिडेंस जगाना है। उसके लिए क्या करना है, अपने ड्रीम्स के बारे में, फ्री टाइम में अपने ड्रीम्स के बारे में सोचिए, ठीक है। सक्सेसफुल पर्सनालिटीज़ के बारे में जानिए, उनकी उन्होंने क्या प्रॉब्लम फेस की, कैसे उन्होंने अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व किया, उसके बारे में जानिए, ठीक है। नेक्स्ट बेसिक प्रॉब्लम है that is distractions in your life. हमारी लाइफ में बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस है, फेसबुक है, व्हाट्सअप है, गेम्स है, फैमिली प्रॉब्लम्स है, बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस हैं जो हमें अपने गोल से दूर ले जाती हैं। पता चला हम पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई करते करते बीच में हमारे पास दोस्त का फ़ोन आया, चलते हैं घूमने चलते हैं, या गेम खेलते हैं, या फिर व्हाट्सएप में कोई मैसेज आ गया उसमें हम चले गए, या फेसबुक में कुछ पोस्ट आ गया हम उसके पीछे पढ़ने लगे और फेसबुक में एक दो घंटे वेस्ट कर दिए। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जब आप अपना गोल पे अपनी वर्क करना स्टार्ट करें, सुबह से उठिए, फ्रेश होइए, थोड़ा एक्सरसाइज करिए, एक्सरसाइज करने के बाद नाश्ता करने के बाद जैसे ही आप अपने गोल के लिए हार्ड वर्क करना स्टार्ट करें आप अपने मोबाइल को साइलेंट पे लगा दें या स्विच ऑफ कर दें। अगर स्विच ऑफ कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज साइलेंट कर दें और उस फ़ोन को अपने आप से बहुत दूर रख दें, ठीक है। फ़ोन पे आप ध्यान ही मत दीजिए क्योंकि मैक्सिमम डिस्ट्रैक्शन फ़ोन से आता है। टीवी से आप दूर रहिए जब तक आपका डेली टास्क कंप्लीट नहीं हो जाता, जब तक आपने जो डिसाइड किया है, जिस काम को डिसाइड किया वो आप नहीं कर लेते, तब तक आप बाकी चीज़ों से एकदम दूर, एकदम मत बैठिए, ठीक है। बीच में खाने पीने के लिए आप उठते रहिए, एनर्जी ड्रिंक लेते जाइए, चाय अगर जरूरत है तो अपनी मम्मी से कह दीजिए या खुद बना करके पी लीजिए। साथ में आप क्या कर सकते हैं एनर्जी बनाए रखने के लिए, आप चीनी ले लीजिए कुछ दो चार चम्मच, उसमें सौंफ मिला लीजिए और काली मिर्च कूट कूट करके और इलायची कूट करके उसमें डाल लीजिए और बीच बीच में आप आधा चम्मच उसको लेते जाइए तो आपके अंदर एनर्जी बनी रहेगी और बीच बीच में आप चाय पी कर सक-, पी सकते हैं जिससे आपके अंदर एनर्जी बनी रहेगी। लेकिन जब तक आपका टास्क पूरा नहीं हो जाता, जब तक आपका डेली गोल आपका पूरा नहीं हो जाता, तब तक आपको अपने गोल से से भटकना नहीं है, आप डिस्ट्रैक्ट नहीं होइए, ठीक है ना। सारी चीज़ों का आप दूर कर दीजिए और जो चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है सोचिए। जब भी डिस्ट्रैक्शन आए, फॉर एग्जांपल आपके घर में ही कोई आ गया, आपका दोस्त आ गया, मान लीजिए आपने फ़ोन तो दूर कर दिया लेकिन दोस्त आपके घर में आके बैठ गया, आपसे बातें करने लगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप सोचिए कि आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, दोस्त से बातें करना या पढ़ाई करना। आपके लिए गोल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या दोस्त से बातें करना, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपका गोल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, दोस्त से बातें करना, तो आप दोस्त को तुरंत कहिए कि यार अभी मुझे पढ़ना है यार, प्लीज़ तू अभी जा, किसी तरीके उसको भेज दो, ठीक है, और आप पढ़ाई करो, ठीक। जब आपका काम पूरा हो जाए, जब आपका डेली टास्क पूरा हो जाए, आप खुद उसके घर चले जाओ, ठीक है। अब बोल, घर जाके अब पूछ कि आप क्या प्रॉब्लम थी बता, ठीक है, समझ आगे। तो आपके गोल के बीच में आप कुछ भी आए आपको उससे दूर करना है और अपने आप से खुद क्वेश्चन पूछना है कि आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, जो चीज़ आपसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसके लिए आपको मोटिवेटेड होना है और डिवोटेड होना है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट प्रॉब्लम है वर्क फॉर टाइम, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि हम टाइम के अकॉर्डिंग काम करते हैं। हमने चार घंटे काम करना है, ठीक है, चार घंटे काम के बीच में हम पता लगा पाँच मिनट व्हाट्सअप भी करने लगे, पाँच मिनट बाथरूम भी जा, भी जा रहे हैं, खाने पीने भी पाँच मिनट लगा दिए, पता लगा चार घंटे में हमने एक घंटे तो ऐसे ही वेस्ट कर दिए, बचे तीन घंटे, तीन घंटे में भी पता लगा आधे घंटे हमने आराम कर लिया, रेस्ट कर लिया, ठीक है। ऐसा नहीं करना है, हमें टाइम यानी चार घंटे बाउंड होकर के पढ़ाई नहीं करनी है, हमें डिसाइड करना है कि इतना काम करना है, यानी क्वालिटी ऑफ वर्क पर फोकस करना है। किस पे वर्क करना है? Focus on quality of the work, कि हमें इतना ही, हमें पता लगा चार न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं तो हमें चार न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं अच्छे तरीके से, ताकि हमें समझ में भी आए और हम नेक्स्ट क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चार क्वेश्चन जैसे सॉल्व हो जाए आप सेलिब्रेट करिए, अरे वाह हमने चार क्वेश्चन कर लिए, इतने कम समय में चार क्वेश्चन कर लिए। उसके बाद आप थोड़ी देर सेलिब्रेट करिए, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करिए, उसके बाद फिर आप चार क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। यानी कि आप क्वालिटी ऑफ वर्क पे फोकस करिए, ना कि टाइम ऑफ द वर्क पे, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम जो है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है फेलियर्स। एक बार अगर फेल हो गए, ठीक है, पता लगा हमने डिसाइड किया, पूरी प्लानिंग कर ली और तन मन धन से हमने क्या किया, तैयारी की किसी चीज़ के लिए, लेकिन हम वो सक्सेस नहीं अचीव कर पाए, हम उस एग्जाम को क्वालिफाई नहीं कर पाए, या अगर हमने कोई बिजनेस ओपन किया वो सक्सेस नहीं हुआ, तो हम क्या होते हैं, डिमोटिवेट हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा क्या करना है, तो हमें क्या करना है, डिमोटिवेट नहीं होना है, फेल होने पर गिव अप नहीं होना है, Don't give up to yourself after failure. Fail होने पर आपने आपको गिव अप नहीं करना है। Always remember that no one can successful without failure. कोई भी बिना फेल हुए सक्सेस नहीं हो सकता। हो सकता है इस बार आपने आईएएस क्वालिफाई नहीं किया हो, अगले साल आप क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर एक साल की मेहनत से आप क्वालिफाई नहीं हो सकते हैं, हो सकता है आप आईएएस क्वालिफाई करने के लिए दो साल लगते हो, या आईएएस क्वालिफाई करने के लिए तीन साल लगते हो, या आपका जो माइंड है उसके अकॉर्डिंग तीन साल में आपका आईएएस क्वालिफाई होगा, ठीक है। तो आप तीन साल जैसे ही आप देंगे, हो सकता है तीन साल में क्वालिफाई हो जाए, ठीक है। लेकिन अगर आपने पहले साल गिव अप कर दिया तो, तो आईएएस का भी क्वालिफाई हो ही नहीं सकते, ठीक है ना। तो आपको कभी भी गिव अप नहीं होना देना है, फेल होने पर आपको गिव अप नहीं करना है। हमेशा सोच, हमेशा ध्यान रखना है कि no one can successful without failure. एक बार में कोई बिना फेल हुए कोई सक्सेसफुल नहीं हो सकता। अगर आपको याद हो बचपन में हमने, हमें तो याद है जब हम साइकिल सीखा करते थे तो एक कहावत थी कि जब तक कोई साइकिल से या बाइक से गिरता नहीं है तब तक वो साइकिल या बाइक सीखता नहीं है। वैसे ही जब तक कोई फेल नहीं होता तब तक वो सक्सेस नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो आपको ये बात याद रखनी है कि no one can successful without failure. Failure is the key of success and find out your weak point and work on it. अगर आप फेल हो जाते हैं तो आप फेल होने के बाद ये तो भूल जाइए कि आप इसका भी सक्सेस नहीं हो सकते, मतलब आपको गिव अप नहीं करना है और फेल होने के बाद आपको क्या करना है, अपने वीक पॉइंट पर फोकस करना है कि किस वजह से आप फेल हुए हैं, उसको आप ढूंढिए और अपने वीक पॉइंट, अपने फेलियर पर वर्क करिए। और डेफिनेटली अगर आप अपने फेलियर पर वर्क करेंगे तो अगली बार आप सक्सेसफुल होंगे, अपने गोल को अचीव जरूर करेंगे, ठीक है। तो गिव अप नहीं देना है। अगर आप इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर ले गए तो आप अपने गोल को हंड्रेड परसेंट अचीव कर लेंगे, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। नाउ अब बात करते हैं benefits of time management. Time management के बेनिफिट्स क्या हैं? तो अब आपके मन में पॉइंट आ रहा होगा कि हम इतनी देर से बात कर रहे हैं गोल अचीवमेंट की, हम फोकस ऑन गोल की बात कर रहे हैं, Time Management का मतलब है कि प्रायोरिटी डिसाइड करना, टाइम शेड्यूलिंग करना, तो फिर बेनिफिट्स की बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मेन बेनिफिट्स तो Time Management का गोल अचीव करना ही है, ठीक है, बिल्कुल सही है। Time Management का जो मेन बेनिफिट है that to achieve your goal, लेकिन जो गोल है वो तुरंत अचीव नहीं होता है। गोल अचीव होने के लिए कुछ पर्टिकुलर टाइम रिक्वायर्ड होता है, एक साल दो साल, ठीक है। तो गोल तो हमें एक साल या दो साल मिल-, बाद मिलेगा, लेकिन इसके अलावा भी बेनिफिट्स हैं ड्यूरिंग द Time Management. जब आप Time Management को फॉलो करेंगे तो डेली वाइज भी आपको काफ़ी बेनिफिट्स मिलेंगे। तो आइए देखते हैं क्या बेनिफिट्स मिलते हैं Time Management से। तो सबसे बेसिक और सबसे पहला जो बेनिफिट है that is time management provides a better quality of work. अगर आप Time Management को प्रॉपर तरीके से फॉलो करते हैं तो आपके वर्क की क्वालिटी इंप्रूव होती है और इसका बेनिफिट ये मिलता है कि आपको स्कूल में आप टीचर आपको प्रोत्साहित करती है, जॉब में आपको आपका बॉस आपको प्रोत्साहित करता है, जिससे आपके प्रमोशन के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। क्योंकि जब आप क्वालिटी वर्क पर फोकस करते हैं, क्योंकि आप कभी भी ध्यान दीजिएगा कितना टाइम लगा किसी काम को करने के लिए ये कोई नहीं याद रखता, लेकिन कितना अच्छी तरीके से आपने काम किया ये हर कोई याद रखता है, ठीक है। इसलिए Time Management को आपको बहुत अच्छी तरीके से फोकस करना है। Time Management आपको बेटर क्वालिटी ऑफ वर्क को प्रोवाइड कराता है, ठीक है। नेक्स्ट Benefit is more opportunities and career growth. अगर आप Time Management को फॉलो करते हैं तो आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, बहुत सारी करियर ग्रोथ की अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, आपका करियर इंक्रीज इंप्रूव होता है। ठीक है। Next benefit is proper balancing between work and life. अगर आप Time Management को फॉलो करते हैं तो आपके वर्क और लाइफ के बीच में एक प्रॉपर बैलेंसिंग बनती है। आप अपने घर में अपनी फैमिली को भी टाइम दे पाते हैं और अपने काम को भी अच्छी तरीके से कर पाते हैं। ठीक। Next benefit is more productivity and efficiency. आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव होती है, आपके क्वालिटी ऑफ वर्क इंप्रूव होने के साथ साथ आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव होती है, आप अच्छी तरीके से एक दिन में ज़्यादा काम कर पाते हैं। ठीक है। Next benefit and last benefit is you can achieve your success और you can achieve your goal in your life. आप Time Management को फॉलो करके ही अपने गोल को अचीव कर सकते हैं। ठीक है। तो these are the benefits of your time management. Now एक शायरी के साथ मैं इस टॉपिक को यहीं पर इन करना चाहूँगा। वक्त सबको मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, वक्त सबको मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, लेकिन ज़िंदगी दोबारा नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए। इसलिए आपको याद रखना है, ये समय बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आपका समय आपके लिए बहुमूल्य है। अपने समय को वेस्ट ना करें, एक प्रॉपर गोल सेट करें, प्लानिंग करें और अपने टाइम को शेड्यूल करके अपने गोल की ओर अपना तन मन और धन लगा दें। आशा करता हूँ आप सभी को Time Management की सही मीनिंग और सही प्रोसीजर समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, हैव अ नाइस डे।